Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जॉनी बोलता है कि कैप्टन इस ओपन कॉम्बैट में क्या कोई भी टैक्टिक्स नहीं है, कोई भी स्ट्रेटजीज नहीं है? कैप्टन बोलता है हाँ कोई भी टैक्टिक्स नहीं है। तो एपिसोड नंबर 136 की स्टार्टिंग होती है। वो बोलता है हमारी जो मदरशिप है उसके अराउंड में चार dragon किंग क्लास की शिप्स हैं जो कि एक तरह से फ्लीट को प्रोटेक्ट ही कर रही हैं। एक सुपर god लेवल का पावर हाउस भी अटैक नहीं कर सकता है, तो हमारी फॉर्मेशन स्ट्रॉन्ग ही है। इसलिए वो जो dragon हॉर्स गैलेक्सी के थे पावर हाउसेस, वो हमें अंदर से डिस्ट्रॉय कर देना चाहते थे। वेल वहाँ पे जो उसने तैयार किया था एक सेटअप जॉनी ने, जिसके बारे में पता लगा लिया था। कैप्टन बोलता है अब हम सराउंड हो गए हैं, उन्होंने हर तरफ से घेर लिया होता है शिप्स ने। कैप्टन बोलता है कि एटलीस्ट थर्टी एनिमी शिप्स जो हैं वो डिस्ट्रॉय हो गई हैं। जो ओपोनेंट का अटैक था वो कम्प्लीटली इनफेक्टिव था। अब देखते हैं कि वो सह पाते हैं कि नहीं। जॉनी बोलता है क्या सह पाते हैं? कैप्टन बोलता है कि हम जो करने वाले हैं, ऑब्वियसली जो फेडरेशन है उनके पास प्लान है कि dragon सोर्स क्रिस्टल के अगेंस्ट में कैसे फाइट करनी है। अगर ओपोनेंट यूज करेंगे क्रिस्टल को इस टाइम पे तो इसका मतलब उनके जितने प्लान होंगे वो एक्सपोज हो जाएंगे। चलो देखते हैं हम उनके साथ फाइट कर सकते हैं इस बार की नहीं। कैप्टन बोलते हैं कि जो थर्ड फ्लीट और जो फिफ्थ फ्लीट है उन्होंने एक दूसरे से कॉन्टेक्ट किया था कि मतलब प्रिपेयर कैसे करना है सोर्स क्रिस्टल के प्लान के अगेंस्ट में। जॉनी बोलता है अच्छा फिर हमें dragon सोर्स क्रिस्टल के प्लान का सीन दिखाया जाता है। उसमें ऐसा था कि सोर्स फिल्टर कंडक्शन सिस्टम को यूज करना है। जो सोर्स क्रिस्टल है वो ऐसे ही एनर्जी को रिलीज करता है जैसे कि वो एक कांस्टेंट यूज में हो, मतलब नॉर्मली ऐसे ही एनर्जी को देता रहता है। मतलब इसको कट कर देना। वेल इन्होंने ट्रांसलेशन की माँ बहन एक कर दिया गाइस। कैप्टन बोलता है कि प्रोपेलर्स को बंद कर दो, एनर्जी को रिलीज करना बंद कर दो, जो प्रोटेक्टिव कवर है उसे 70% बंद कर दो, जितना भी लाइटनिंग सिस्टम है उसे भी टर्न ऑफ कर दो और सिर्फ जो होलोग्राफिक प्रोजेक्शन है उसे रखना। ऐसे शिप पूरी तरह से नॉर्मल स्टेट में चली जाती है, उसका कुछ दिख ही नहीं रहा होता, लाइट लूटे सब ऑफ हो जाती हैं। बाकी शिप्स आ रही होती है। जॉनी बोलता है कैप्टन कि कुछ ज्यादा नहीं कर रहे हम एनिमी को सिर्फ अपने पास लाने के लिए, हमारे पास टाइम नहीं होगा ऐसे प्रोटेक्टिव कवर को ओपन करने के लिए। ऐसे हम फायर कर सकते हैं साउल गाइड कैनन को, पर अगर हमारे पास टाइम नहीं होगा प्रोटेक्टिव कवर को ओपन करने के लिए तो हम दोनों साइड्स को ज्यादा सफर करेंगी। कैप्टन बोलते हैं कि तुम हमारे प्लान को अंडर एस्टिमेट कर रहे हो। फिर ऐसी अनाउंसमेंट होती है कि dragon सोर्स क्रिस्टल को डिस्ट्रॉय करो, पूरी तरह से प्रोटेक्टिव कवर को एक्टिवेट करो और प्रोपेलर्स को भी स्टार्ट कर दो, फायर करो जैसे मर्जी तुम करना चाहते हो। कैप्टन बोलते हैं कि जो dragon ट्रिपल है उन्होंने ऑर्डर को रिसीव कर लिया और अब हम अटैक करेंगे। तभी शिप्स जो होती है वो अपने आप को प्रोटेक्टिव कवर से कवर कर लेती हैं और अपने अटैक लॉन्च करने वाली जो लेजर होती है वेल उसे ओपन कर लेते हैं। कैप्टन बोलते हैं कि देखो ये सबसे ज्यादा पावरफुल वेपन है फेडरेशन का, ये प्लैनेट्स को भी डिस्ट्रॉय कर सकता है। जो करंट सिचुएशन है इसको सिर्फ अपनी थर्टी परसेंट पावर को यूज करना है और इतना ज्यादा टाइम नहीं लगता इसको चार्ज करने के लिए। एक बहुत बड़ी लेजर टाइप आगे की तरफ जाती है। वो जो लेजर होती है वो सारी शिप्स को कवर कर रही होती है। जॉनी को ज्यादा हैरान होता है। ऐसे बड़ी एक्सप्लोजन के साथ छोटी छोटी एक्सप्लोजन भी हो रही होती हैं। फिर ऐसे थोड़े टाइम में थाउजेंड्स में से जितनी भी वॉरशिप्स थी वो आधी डिस्ट्रॉय हो गई थी, जो कि dragon हॉर्स गैलेक्सी के लोगों की थी। तभी कोई बोलता है कि इसमें कोई डाउट नहीं है कि जो बैलेंस है जीतने और हारने का वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। कैप्टन बोलते हैं ग्रेट गिफ्ट है हमारी तरफ से dragon हॉर्स गैलेक्सी को, हमारी फ्लीट की तरफ से नहीं पर थर्ड फ्लीट और फिफ्थ फ्लीट की तरफ से भी गिफ्ट है। उनने हमें dragon सोर्स क्रिस्टल दिया और अब हम उन्हें बड़ा प्रोजेक्ट दे रहे हैं। ज्वान्यू तुम्हें पता क्या हुआ था पहले? ज्वान्यू बोलता हाँ। वेल स्टोरी किस मोड पे चली है मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा है। याद करो मैंने ऑर्डर दिया था अभी अभी, सभी मैका फाइटर जो हैं वो तैयार हैं और जो मैकाज होते हैं वो स्ट्राइक कर सकते हैं, उनको ऐसे पता लगाना मुश्किल होता है रडार के अंदर। जो मैकाज और फाइटर्स हैं वो कैरी करेंगे एंटी मैटर मिसाइल्स को। जब फ्लीट रुक जाएगी तो वो मैकाज को हिडन स्पेस माइन में छोड़ देंगे, फिर एनिमी हमारे ट्रैप में फंस जाएगा। फिर हमें एनिमी का सीन दिखाता है। वेल वही god जो होता है और एक दूसरा इंसान होता है, दूसरा इंसान बोलता है क्या हुआ, हमारी तीन पार्टीज फेल कैसे हो गई? जो god होता है वो बोलता है मुझे भी नहीं पता कैसे, ये फेडरेशन का ट्रैप है। वो इंसान बोलता है कि हम काफी सारे टाइम से अपनी फोर्सेस को बना रहे थे कि कौन होगा इतनी बड़ी लॉस का मतलब लॉस के लिए रिस्पॉन्सिबल। वो god बोलता है कि जो लॉस मैंने कोज किया है मैं उसको ठीक करता हूँ। वो ऊपर की तरफ जा रहा होता है, वो इंसान उस god को रोक लेता है। वो god बोलता है यहाँ से चले जाओ, तुम एक रोक क्यों रहे हो? वो इंसान बोलता है पागल हो गए इस टाइम पे, अब से मैं कमांड लूंगा इस बैटल फील्ड में, तुम जल्दी से dragon स्टार में वापस चल जाओ और अपनी मैन पावर को ऑर्गेनाइज करो। जो डूला फेडरेशन की इन्वेजन होगी तुम्हें उसे रोकना है। वो god होता है वो बोलता है क्या मैं क्रिम्सन मदर को बोलूं हेल्प के लिए? वो इंसान बोलता है कि वो पागल है, उसके साथ कोऑपरेट करने से हमें रिस्क मिलेगा, मतलब हमें हमारे ऊपर खतरा आएगा। god बोलता है अच्छा चलो वही करते जो तुम चाहते हो। मुझे लगता है कि मेरे को पता लग गया सीक्रेट कैसे लीक हुआ है। वो जो एंड्स थी पहले की वो मरी नहीं है। वेल जॉनी और उनको रेफर कर रहा होता है ये। फिर हमें dragon ट्रिपल कमांड रूम का सीन दिखाया जाता है। कैप्टन बोलता है जॉनी मैं तुम्हें शुक्रिया बोलता हूँ सभी सोल्जर्स के बिहाफ में, तुम्हारे बगैर हम होते जो हार जाते इस टाइम पे। जॉनी बोलता है मेरी ड्यूटी है। कैप्टन बोलता है कि तुम्हें कैसा लग रहा है इस बैटल फील्ड से? क्वानली बोलता है कि वेल बहुत बुरा लग रहा है। जॉनी हैरानी से उसकी तरफ देखता है और मैंक्विन भी बोलता है नहीं नहीं अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। कैप्टन बोलता है कि ये सही है, इसे बुरे बोल सकते हैं, जिंदा रहना सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती है बैटल फील्ड में, जब तुम मर जाओगे तुम्हारे पास कुछ भी नहीं होगा। जो dragon हॉर्स गैलेक्सी है उनके पास इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी नहीं है एक तरह से, तो वो डिफीट हुए। अगर उनकी इंडिविजुअल कॉम्बैट की बात की जाए तो वो कुछ स्ट्रॉन्ग है। अब हम एंटर कर गए dragon हॉर्स गैलेक्सी में, तो पहले हम उनके मिलिट्री बेसिस को डिस्ट्रॉय करते हैं और जितनी भी फैसिलिटीज हैं उनकी मिलिट्री की उन्हें डिस्ट्रॉय करते हैं, ताकि वो dragon सोर्स क्रिस्टल को यूज ना कर पाए बाकी प्लैनेट्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए। इस प्रोसेस में हम पांच टारगेट्स को हिट कर सकते हैं एक टाइम पे। जॉन बोलता कैप्टन हम लैंड कब करेंगे और फाइट कब करेंगे? कैप्टन बोलता जल्दी, जो मेन टास्क हमारी सेवन्थ फ्लीट का वो मिलिट्री फैसिलिटीज को डिस्ट्रॉय करने का है। जॉन और कानली बोलते ठीक है हम समझते हैं। कैप्टन बोलता अब तुम जाओ और रेस्ट करो और ऑर्डर्स का वेट करो। ब्रदर्स जो स्टेज है वो सेट हो गया है। कैप्टन ऐसे बोल रहा होता है कि ब्रदर जो स्टेज है वो सेट कर दिया मैंने उनके लिए, चलो देखता हूँ कि तुम्हारे प्रीशियस स्टूडेंट कितना कुछ कर सकते हैं। वैसे स्माइल कर रहा होता है। फिर हमें शार्क अकेडमी का सीन दिखाता है। जानू ऐसे बैठा होता है, चेरिस खा रहा होता है। डीन वहाँ पे आती है और बोलती है तुम्हें क्या लगता है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, अगर बाकी टीचर्स यहाँ पे आएंगे तो क्या होगा? जानू बोलता है कि मैं यहाँ से चला जाऊंगा तो। डीन भी बैठ जाती है और बोलती है कि जो वो है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो गई होगी, हमारा सन भी वहां पे, तुम्हें जरा भी चिंता नहीं है।
जैन बोलता है ऑफकोर्स मैं चिंता में हूँ, पर उसके डेवलपमेंट के लिए हम उसे यहाँ पे नहीं रख सकते। मैं बिलीव करता हूँ अपने सन में, वो इनक्रेडिबल चीज़ ही करेगा। वो डेफिनेटली एक बैटलशिप कैप्टन बनेगा या फिर एक मदरशिप का कैप्टन बन जाएगा फ्यूचर में। डीन बोलती है क्या मेरा सन कमांडर नहीं बन सकता? जैनो बोलता है कि मुश्किल होता है कमांडर बनने के लिए। अगर मैं तुम्हें सही से बताऊं तो मैं प्रेफर करता हूँ कि वो फ्रंट लाइन्स में रहे ना कभी भी। तो मेरा सन है ना, तो मैं ऐसे ही मतलब उसको डेंजर में तो इतना भी नहीं डाल सकता हूँ। डीन बोलती है हाँ चलो ठीक ही है। जैनो बोलता है जिसमें क्या अच्छा है, अगर वो बिना डेंजर को फेस किए ग्रो होगा तो क्या होगा। डीन बोलती है अगर मेरी वजह से नहीं होता तो तुम भी काफी ज्यादा अच्छी तरह से डेवलप होते आर्मी में। जैनो उसकी गोद में सो जाता है और बोलता है उससे क्या फायदा होता है मेरे को, क्या मेरे पास इतनी अच्छी वाइफ मिलती मेरे को अगर मैं आर्मी में होता तो। डीन बोलती है तुम्हें क्या लगता है इस टाइम बड़ी वॉर होगी? जैनो बोलता है कि हम अभी तक पूरी तरह से फुल स्केल वॉर के लिए रेडी नहीं है। इस टाइम पे सब कुछ हमारे प्रीशियस डिसिपल के ऊपर ही है। अगर वो जीतेगा तो मुझे लगता है कि फेडरेशन उन्हें क्रेडिट देगी, मतलब शायद ना दे वो कुछ, क्योंकि ज़ुआन्यू को रैंक मिल ही गया मेजर जनरल का, वो एक तरह से इक्वल ही है एडिशनल रिवॉर्ड की तरह। डीन बोलती है कि तुमने बोला कि एकेडमी सेलेक्ट करेगी न्यू जनरेशन को सेवन शर्क मॉन्स्टर्स की, क्या ये आर्मी से रिलेटेड है क्या थोड़ा बहुत? जैनू बोलता है शायद हो सकता है, जैसे कि ज़ुआन्यू की ये जो स्ट्रेंथ है वो कैसे सिलेक्ट नहीं हो सकता है, अगर आर्मी वो अच्छा करेगा तो शायद उसका कुछ इम्प्रूवमेंट ही होगी। ये जो सालों की एक्सपीरियंस होगा मिलिट्री में, ये एक तरह से टेस्ट नहीं है इनके लिए, ये ट्रेनिंग भी है एक तरह से। फिर हमें ऐसे dragon ट्रिपल शिप का seventh fleet of Douluo federation का सीन दिखाया जाता है। वेल वहीं पे ही जो मेन हेडक्वार्टर्स होते हैं, मतलब बाकी रेस्टिंग रूम जो होता है शायद। जॉनी बोलता है कि हमारा जो टास्क है वो एक्सप्लोर करने का है, अगर हम ऐसे बड़ी फोर्स से अटैक करेंगे, एक्ट करेंगे तो हमें कम मिलेगा, तो ये ज़्यादा अच्छा होगा अगर हम थोड़े दूर के प्लेनेट में जाते हैं और कम लोगों के साथ जाते हैं। कौन बोलता है बॉस हम वही करेंगे जो तुम बोलोगे। जॉनी बोलता है कि हमें पहले अपनी सेफ्टी के ऊपर अटेंशन पे करने पड़ेगा, चलो तैयार होते हैं। फिर ऐसे लांजान्यू को स्पेशल अप्रूवल मिला, वो धीरे धीरे से dragon ट्रिपल बैटलशिप से चला गया और डायरेक्टली dragon हॉर्स गैलेक्सी की डेप्थ्स में घुस गया। फिर एक दिन के बाद जो बैटलशिप थी वो एक वॉर्म होल के पास पहुंच गई। जॉनी बोलते तैयार रहो वॉर्म होल में एंटर करने के लिए। जॉनी की शिप और बाकी की शिप एंटर कर रही होती है, उसमें ऐसे ही शिप को ज्यादा शेक हो रही होती है। जॉनी बोलता है शील्ड को ओपन करो मैक्सिमम में, लूफेंग मेन बैटरी को रिचार्ज करो और फाइट करने के लिए तैयार हो जाओ। वो जैसे एंटर कर रहे होते हैं अंदर, तो जो एक लाइट थी बीम की वो जल्दी से उन थर्टी थ्री स्काई विंग्स के सामने आ गई। जॉनी की शिप मतलब एक तरह से कवर ही होती है प्रोटेक्टिव बैरियर से। जॉनी सोच रहा था यहाँ पे एक एम्बुश है, तब एक लेजर शूट होती है पर जॉनी डोज कर लेता है उसे। जॉनी बोलता है जाए बाबू अब ये सब तुम्हारे ऊपर ही है। फिर ऐसे जो थर्टी थ्री स्काई विंग्स की वॉरशिप्स थी वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गई, वो एग्जैक्टली सेम ही लग रही थी, मतलब एक तरह से क्लोनिंग एबिलिटी यूज की जाओ बाबू ने। जो एनिमी होता है उनमें से बोलता है कि ये किस तरह की टेक्नोलॉजी है, बैटलशिप क्लोन टेक्निक, हम किस शिप को टारगेट करें, चलो दोनों को अटैक करते हैं। वो दोनों की तरफ शूट कर रहे होते हैं। सो गाइस एपिसोड नंबर 136 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं फिर भी लाइक करो, शेयर करो दोस्तों साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।